टॉपिक में हम लोगों ने पढ़ा था मेजर्स टू रिमूव पॉवर्टी। इसके अंदर हम लोगों ने चार कैटेगरीज देखी थी। जैसे सबसे पहला था हमारा combating poverty through GDP growth, दूसरा था combating poverty by improving the distribution of income, तीसरा था हमारा combating poverty through population control, and fourth था हमारा other measures enhancing quality of life of the poor. Clear है ये सबको? तो इसके बारे में आप लोगों को आई होप समझ में आ गया होगा। ठीक, अब आज का हमारा मेन टॉपिक है measures to adopted by the government to remove poverty and unemployment. Government ने क्या-क्या मेजर्स अडॉप्ट किए हैं पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट को हटाने के लिए, और पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स, और या क्या-क्या पॉवर्टी को ख़त्म करने के लिए प्रोग्राम्स जो हैं उनको स्टार्ट किया है। ठीक है, Following are some of the principal measures adopted by the government under 5-year plans to remove poverty. अब कुछ प्रिंसिपल मेजर्स को अडॉप्ट किया है गवर्नमेंट ने, जो भी 5 ईयर प्लान है किसके लिए, पॉवर्टी को रिमूव करने के लिए। क्लियर है? तो नंबर 1 है हमारा स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, SGSY। क्लियर है? To remove poverty from the rural areas, Swarna Jayanti Gram Swarozgar Yojana was launched in the villages in April 99। ठीक, तो पॉवर्टी को खत्म करने के लिए रूरल एरियाज में गवर्नमेंट ने कौन सी योजना चालू करी? ग्र-, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। कब चालू करी? अप्रैल 1999 में। और इसको कहाँ चालू किया गया था? गांव देहातों में। ठीक है, It replaced the earlier programs like Integrated Rural Development Program, Training for Rural Youth for Self-Employment. ये प्रोग्राम चालू करने की वजह से, मीन्स स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो प्रोग्राम गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया, ठीक, इस प्रोग्राम ने दो प्रोग्राम्स को रिप्लेस किया, जिसमें से एक था आईआरडीपी और दूसरा था TRYSM। मीन्स आईआरडीपी का मतलब क्या है? इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम, और TRYSEM का मतलब क्या है हमारा? Training for rural youth for self employment. Clear है ये सबको? आगे बढ़ते हैं। Under this programme a large number of small enterprises were established in rural areas. इस प्रोग्राम के अंडर में क्या हुआ, बहुत ज़्यादा, अ, क्वांटिटी में जो भी स्मॉल एंटरप्राइजेस हैं उनको एस्टैब्लिश किया गया कहाँ पे? रूरल एरियाज में। ठीक, the small enterprises were organized as individual enterprises as well as on collective basis of self help groups. ठीक, तो जो भी स्मॉल एंटरप्राइजेस थे उनको, उनको ज़्यादातर इंडिविजुअली ऑर्गेनाइज किया जाने लगा और साथ ही साथ कलेक्टिव बेसिस पे भी उनको ऑर्गेनाइज किया जाने लगा। किसके थ्रू? सेल्फ हेल्प ग्रुप के थ्रू। ठीक। In 2011-12 SGSY scheme was restructured into National Rural Livelihood Mission. 2011-12 में क्या किया गया, इस स्कीम का नाम चेंज करके इसको क्या कर दिया गया, इसमें कुछ इम्प्लीकेशंस किए और इसका नाम बदल के क्या रख दिया गया, National Rural Livelihood Mission, NRLM। Clear है। सेकेंड हमारा प्रोग्राम है नेशनल रूरल लिवलीहुड मिशन। ये एनआरएलएम जो कि इसको हम लोग स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना से पहले इसका नाम, ये नाम था, उसी का नाम 2011-12 में चेंज करके क्या किया गया, नेशनल रूरल लिवलीहुड मिशन कर दिया गया। क्लियर है ये सबको? चलिए इसके बारे में हम लोग जानते हैं। The scheme is also known as Ajeevika. ये जो स्कीम है इसको हम लोग आजीविका के नाम से भी जानते हैं। In the first phase the scheme is being implemented in 150 districts in the year 2012 and 13. पहले फेज में जब इस स्कीम को लॉन्च किया गया था तो ये कहाँ कहाँ पे कहाँ लॉन्च की गई थी, लगभग 150 डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च की गई थी। कौन से ईयर में, 2012 एंड 13 में। The scheme will be expanded to another 150 district by 2014 and 15। और उसके एक साल के अंदर अंदर और 150 डिस्ट्रिक्ट्स में भी इसको लॉन्च कर दिया गया था। And by the end of the year 2016 and 17 this scheme will be extended to whole of India. और 2016-17 के एंड तक इस स्कीम को ऑल ओवर इंडिया में एक्सपेंड कर दिया गया था। NRLM is expect, uh, expected to provide self-employment to 90 lakh person. जो एनआरएलएम था इसका मेन मकसद क्या था कि लगभग 19 लाख लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराना। ठीक। थर्ड है हमारा संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना। ठीक, थर्ड हमारी प्लानिंग है, इसमें क्या है, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना, S G R Y. Clear है। अब इसमें क्या है, Sampoorna Grameen Rozgar Yojana was launched on first September 2001। इस डेट को याद रखिएगा। क्लियर है, ये डेट जो है हमारी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा। तो संपूर्ण गांधी रोजगार योजना जो है कब लॉन्च की गई थी, फर्स्ट सितंबर 2001 को लॉन्च की गई थी। Jawahar Gramin Samriddhi Yojana and employment assurance scheme were integrated into a single Yojana. तो ये जो योजना बनाई गई थी इसमें दो योजनाओं को जोड़ करके बनाया गया था इसको। इसमें कौन-कौन सी दो योजनाएँ थी, पहली थी हमारी Jawahar Gram Samriddhi Yojana and employment assurance scheme, ये जो दो स्कीम थी इन दोनों को मिक्स करके एक बना दिया गया था, जिसका नाम रखा गया संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना। क्लियर है? The main objective of this Yojana are, ये जो योजना थी इसकी मेन ऑब्जेक्टिव क्या थे, जैसे number one, to provide employment opportunity to the surplus workers, जो एक्स्ट्रा वर्कर्स हैं उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराना। To focus on the development of regional economic and social conditions, तो जो भी regional economic and social conditions थी उनको क्या करना, डेवलपमेंट पर फोकस करना। तीसरा था हमारा to focus on the development of infrastructure, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके डेवलपमेंट पर फोकस करना। ठीक, this Yojana has set a target of creating 100 crore man days for labour. इस योजना के अंदर क्या टारगेट सेट किया गया कि 100 करोड़ मैन डेज क्या किए जाएँगे, क्रिएट किए जाएँगे फॉर लेबर, लेबर के लिए। However it has now been subsumed in MNREGA. ठीक, अब इसको क्या कर दिया गया है, मनरेगा बना दिया गया है। ठीक है, फोर्थ हमारा है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। ठीक है, PGY। It was launched in 2001। ये जो योजना थी इसको 2001 में लॉन्च किया गया था। It aims at improving the standard of living of the rural people by developing 5 important areas. ठीक, इसका एम क्या था कि जो लिविंग है रूरल पीपल की उसको कैसे इम्प्रूव किया जाए। ठीक है, उसके लिए 5 इंपॉर्टेंट एरियाज को चुना गया। सबसे पहला था हेल्थ, दूसरा प्राइमरी एजुकेशन, तीसरा ड्रिंकिंग वाटर, चौथा हाउसिंग एंड पांचवा रोड्स। तो इसमें क्या-क्या देखी गई, पहली देखी गई हेल्थ, दूसरा देखा गया जो प्राइमरी एजुकेशन है वो, तीसरा टारगेट था हमारा ड्रिंकिंग वाटर, चौथा था हमारा हाउसिंग एंड पांचवा था जो रोड्स हैं। ठीक, इट इनकॉर्पोरेटेड 3 प्रोजेक्ट्स। इसने क्या किया गया, 3 प्रोजेक्ट्स को इनकॉर्पोरेट किया। जैसे पहला था हमारा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, जिसमें रोड्स का जो भी, अ, इम्प्रूव करना था उसको देखा गया। It focuses was on building all weather roads by 2007 in all villages having population of 500 persons और मोर। ये जो योजना थी इसमें क्या था कि जितनी भी, अ, रोड्स थी उनको 2007 तक क्या करना था, ऑल वेदर रोड्स में कन्वर्ट कर देना था। वो कहाँ कहाँ, जहाँ जिस भी गाँव में 500 लोगों से ज़्यादा या 500 लोग या 500 लोगों से ज़्यादा की पॉपुलेशन रह रही हो वहाँ। और दूसरा प्लान इसमें इनकॉर्पोरेटेड था, पहला था, दूसरा था प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना, ठीक, जिसमें आ गया हमारा हाउसिंग। तो ग्रामीण योजना में हाउसिंग आ गया हमारा, सॉरी आवास योजना में हाउसिंग। एंड चौथा था हमारा प्रधानमंत्री ग्रामीण ड्रिंकिंग वाटर योजना, ठीक है, क्लियर है ये सबको। तो तीन योजनाओं को मिला के एक नई योजना बनाई गई जिसमें पाँच तरीके के ऑब्जेक्टिव ऑक्यूपाई किए गए। पहला health, primary education, drinking water, housing, roads. अब इसमें कौन कौन सी योजना जो इनकॉर्पोरेट की गई थी? सबसे पहली थी हमारी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, दूसरी थी प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना और तीसरी थी हमारी प्रधानमंत्री ग्रामीण ड्रिंकिंग वाटर योजना, ठीक। सिक्स है हमारा जयप्रकाश रोजगार योजना, ठीक। The scheme seeks to provide guaranteed employment in the most backward districts of a country. इस स्कीम का जो मेन मकसद क्या था कि जो सबसे ज़्यादा बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स थी कंपनी में उनको गारंटीड एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना था, ठीक। सिक्स है हमारा स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना। This Yojana was launch on December 1, 1997। ये जो रोज योजना थी हमारी स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, इसको दिसंबर फर्स्ट 1997 में लॉन्च किया गया था। Nehru Rozgar Yojana and prime minister's integrated urban poverty eradication programme have been merged with this Yojana. तो ये जो योजना थी हमारी स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, इसमें दो और प्रोग्राम्स को लॉन्च मर्ज कर दिया गया था, जिसमें पहला था हमारा नेहरू रोजगार योजना और दूसरा था हमारा prime minister's integrated urban poverty eradication programme. इन दोनों को ही इस प्रोग्राम में ज्वाइंट कर दिया गया था। The objective of this Yojana is to provide self employment और wage employment to urban unemployed and under employed persons. Clear है? इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट देना, साथ ही साथ वेज एम्प्लॉयमेंट भी देना। कैसे लोगों को जो अनएम्प्लॉयड हैं और जो अंडर एम्प्लॉयड हैं उनको। It includes the following two programs, urban self employment programme. अब इसमें दो प्रोग्राम इंक्लूड हुए, पहला था अर्बन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम और दूसरा urban wage employment programme. Of the total expenditure of this project, 75% is borne by the central government and the remaining 25% by the state government. ये इस ये जो योजना थी इसका जो ओवरऑल एक्सपेंडिचर था उसका 75% सेंट्रल गवर्नमेंट बियर कर रही थी और 25% स्टेट गवर्नमेंट बियर कर रही है, ठीक है।
सेवेंथ है हमारा प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना। The scheme is for providing employment to educated unemployed. ये इस स्कीम में क्या था कि जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड है उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जाना है। The scheme provides a loan up to rupees one lakh for opening his own enterprise and two lakhs for the other activities. जो स्कीम थी उसके थ्रू क्या हो रहा था, एक लाख रुपए अपना बिजनेस चालू करने के लिए और दो लाख रुपए अदर एक्टिविटीज के लिए दिए जा रहे थे एज ए लोन। एट्थ हमारा development of small and cottage industries. Special measures have been taken by the government to develop small and cottage industries with a view to removing poverty and unemployment through the spread of cottage and small industries. Clear है? नाइन्थ है हमारा minimum needs programme. To raise the standard of living of the poor, minimum needs programme was launched during the fifth plan. ये जो प्लान है इसको फिफ्थ फाइव ईयर प्लान के टाइम में लॉन्च किया गया था। The programme covers primary education, adult education, rural health, rural water supply, rural roads, rural electrification, rural housing और ecological improvement of the urban slums. This expected to improve the quality of life of poorer section of the society. इस प्रोग्राम के थ्रू क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जो भी क्वालिटी ऑफ लाइफ है पुअर सेक्शंस की उसको इम्प्रूव किया जा सके। क्लियर है सबको? टेंथ है हमारा ट्वेंटी पॉइंट प्रोग्राम। अब ये ट्वेंटी पॉइंट प्रोग्राम क्या है? A new twenty point economic programme was launched on fourteen January 1982 with a view to eradicating poverty. Poverty को खत्म करने के लिए 14 जनवरी 1982 में एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया जिसका नाम था 20 पॉइंट प्रोग्राम। अब इसमें कौन-कौन से 20 पॉइंट थे? जैसे पहला था हमारा इंक्रीजिंग इन इरिगेशन कैपेसिटी, दूसरा था increase production of pulses and oil seeds, तीसरा extension of integrated rural development programme and national rural employment programme, चौथा है fixation of ceiling on land holdings, पांचवा है हमारा minimum wages to agriculture workers, छठा है हमारा रिहेबिलिटेशन ऑफ बॉन्डेड लेबर्स, सातवां है expansion of schedule caste and schedule tribe programme, आठवां है हमारा ड्रिंकिंग वाटर इन विलेजेस, नौवां है provision of houses in rural areas, दसवां है इंप्रूवमेंट ऑफ स्लम एरियाज, ग्यारहवां है डेवलपमेंट ऑफ पावर कैपेसिटी, बारहवां है development of forest and gobar gas, तेरहवां है हमारा फैमिली प्लानिंग, चौदहवां है setting up the primary health centres, पंद्रहवां है हमारा welfare programme for women and children, सोलहवां है हमारा primary education for children between six to fourteen years, सत्रहवां है हमारा expansion of public distribution system and fair price shops, अठारहवां है हमारा सिंपल इंडस्ट्रियल पॉलिसी, उन्नीसवां है checking of generating sorry generation of black money, और बीसवां है हमारा efficient management of public sector industrial units. Clear है ये सबको? आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ग्यारहवां है हमारा Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, जिसे हम लोग मनरेगा के नाम से भी जानते हैं। Under this act all those who are willing to work at the minimum wage are offered work for a minimum period of hundred days. इस, ये जो प्रोग्राम है इसके अंडर में क्या किया जाने लगा, ऐसे लोग जो मिनिमम वेज पे काम करने के लिए तैयार थे उनको कम से कम सौ दिन का रोजगार प्रोवाइड कराया गया। Those seeking employment are to report in those rural areas where the employment programme is being launched. तो जो लोग एम्प्लॉयमेंट ढूंढ रहे हैं उनको कहाँ रिपोर्ट करना होता था कि जहाँ जिस भी रूरल एरिया में ये प्रोग्राम लॉन्च है वहां पे। Under this scheme 4.6 households were provide job in the current financial year as on 14 January 2018. 2018 तक क्या था, लगभग 4.6 करोड़ जो हाउस होल्ड्स हैं उनको रोजगार दिया जा चुका था। क्लियर है? ट्वेल्थ है हमारा micro units development refinance agency bank, जिसे हम लोग मुद्रा बैंक भी बोलते हैं। The government has set up Mudra Bank in April 2015. It objective is to meet credit needs of micro enterprises and self-employed persons. Under Mudra Yojana, a micro enterprise is entitled for a loan up to rupees 10 lakh per unit. Clear है ये सबको? नेक्स्ट है हमारा poverty alleviation programme a critical assessment. Studies conducted to evaluate the performance of PAP, means Poverty Alleviation Program, suggest that there have been some noticeable changes over time. Thus, number one, percentage of population below poverty line has declined from 46% in 1973 to 74 to 21.9% in 2011-12. Second है, wage rate has tended to rise over time. जो wage rate है वो बढ़ गया है। Yet PAP have failed to deliver the desired result, cause are as under. अब PAP क्या है, ये डिजायर्ड रिजल्ट नहीं दे पा रही है। किस वजह से नहीं दे पा रही है?
नंबर वन है the administration and concerned staff were inefficient and could not work efficiently because of complex procedures involved. Also, there was no one to monitor the follow-up action. Second, those in charge of the programs favored the educated, rich and uh, sorry, resourceful persons as against the poor. Third हमारा remote areas and poor household located in the interiors of the villages were neglected owing to the constraints of accessibility. चौथा institution that were indeed to provide facilities like credit marketing etcetera were not supervise sorry supportive. पांचवा है definition of poor was not clear to many. As a result many non poor took advantage to the programs. छठा है power groups of the villages started exercising control over delivery mechanism of the poverty alleviation programs. As a result, there was a large scale leakage in the delivery package and the poor received only a fragment of the aid, eh, sorry, earmarked for them. सातवां है the PAPs were largely government sponsored program and leaked participation of the people. आठवां है हमारा the strategy of PAPs was not linked with the overall development strategy and did not sorry did nothing to modify the overall functioning of the economy, which is the root cause of poverty. Also, it did not consider the fact that the poor would not be able to take advantage of the PAPs owing to their lack of awareness and initiatives. There is an urgent need to make PAPs more efficient and meaningful. No doubt the government has spent huge amount of money on the poverty alleviation programs, but certainly the desired results are not available. Inefficient delivery mechanism of the uh, government along with large scale corruption are the principal factor behind failure of PAPs. Late Prime Minister Rajiv Gandhi once remarked that the total help earmarked for the poor only 15% actually reached them. तो ये थे हमारे प्रोग्राम्स जो गवर्नमेंट ने अडॉप्ट किए, ठीक है, और जो पॉवर्टी सॉरी ये जो पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स हैं, ठीक है, इसमें क्या था, किस वजह से ये प्रोग्राम्स जो हैं सक्सेस नहीं हो पाए, इनके बारे में हम लोगों ने पढ़ा। और साथ ही साथ जो भी मेजर्स गवर्नमेंट ने अडॉप्ट किए या जो प्रोग्राम्स गवर्नमेंट ने लॉन्च किए उनके बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा। तब आपका काम है इसको अच्छे से पढ़ना। और ये आपके इस चैप्टर की लास्ट वीडियो है, आपका यहाँ पे चैप्टर कंप्लीट होता है, ठीक है।